इस कहानी की शुरुआत में हम एक चालाक फॉक्स को देखते हैं, जो आए दिन कहीं ना कहीं चोरियां किया करता था ताकि वह अपना पेट पाल सके। वहीं हम मिस्टर फॉक्स को देखते हैं, जो अभी भी चोरी करके भाग रहा था। उसका पीछा कुछ लोग कर रहे थे। किसी तरह से वह बचते हुए आगे बढ़ता है। यहाँ हमें पता चलता है कि मिस्टर फॉक्स एक बहुत ही शातिर चोर है, जिसे आज तक कोई नहीं पकड़ पाया, लेकिन इस बार उसे पकड़ लिया जाता है। जैसे ही वो भाग रहा होता है, तभी वो एक जगह जाकर छिप जाता है, लेकिन तभी उसके ऊपर से एक पिंजरा आकर उसे वहीं कैद कर लेता है। यहाँ हम उसके साथ उसकी वाइफ को भी देख पाते हैं, जो उसके साथ चोरी करते हुए पकड़ी गई थी। इस कारण वह अपने हस्बैंड मिस्टर फॉक्स से बहुत ही ज्यादा नाराज है, क्योंकि वह नहीं चाहती कि अब मिस्टर फॉक्स चोरी करे। इस दौरान उन्हें उसी सेल में कई दिन गुजर जाते हैं, जहां मिस्टर फॉक्स की वाइफ उसे कहती है कि उसे अब सारे काम छोड़ देने चाहिए और एक नॉर्मल लाइफ बितानी चाहिए।